एक बहुत बड़ा सरप्राइज है आप लोगों के लिए। सत्रह तारीख को, जी हाँ सत्रह मार्च को हमारे ऑफिस में संडे को सुबह ग्यारह बजे एक सेशन होगा जिसमें 25 लोगों को एंट्री मिलेगी। ये कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट है। google form description box में है, प्लीज भर दीजिएगा। जो आना चाहते हैं सिर्फ वही लोग भरें, क्योंकि सीट बहुत लिमिटेड है और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो मुझे पता है बहुत लोग भरेंगे, तो उसमें जो आना चाहते हैं वही भरें, क्योंकि मुझे लिमिटेड लोगों को बुलाना है और ये हर मंथ होगा, राइट। मेरी कोशिश है, मैंने कहा था कि मैं एक मोहब्बत बांटना चाहता हूं, जो हर मंथ का एक सेशन रखूंगा अपने ऑफिस में, बीस पच्चीस लोगों को बुलाऊंगा, आप ही लोगों से बात करते हुए टॉपिक उठाऊंगा और आप ही लोगों से बात करते हुए टॉपिक में हम उस टॉपिक को डिस्कस करके समझने की कोशिश करेंगे। तो ये एक छोटा सा भाई वाला प्यार है, तो google form भरिए और मुलाकात करते हैं हम अपने ऑफिस में सत्रह मार्च को। कभी ईवी सेगमेंट का डीमर्जर, तो कभी पैसेंजर और कमर्शियल व्हीकल का डीमर्जर, तो कभी ग्रुप ऑफ कंपनी का IPO. न्यूज तो बहुत सारी आ रही है Tata Group को लेकर, लेकिन कब और क्या होगा ये नहीं पता है। पीवी और कमर्शियल व्हीकल के डीमर्जर के लिए कंपनी ने ऑफिशियल अप्रूवल दे दिया है, यानी वो सच में होगा। बाकी जो न्यूज है वो सिर्फ मार्केट में र्यूमर के बेसिस पर है कि ऐसा हो सकता है। कुछ दिन पहले ही इंडिया के सबसे बड़े IPO के आने के चांसेस बने थे। नाम तो आप सबको ही पता होगा, टाटा सन्स की बात कर रहा हूं, जिस पर मैंने वीडियो भी बनाई थी और स्टॉक भी बताए थे कि टाटा सन्स में स्टेक किन किन चार Share का है जिनको फायदा मिल सकता है IPO आने के बाद। और अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो जरूर देख ले, और कौन चार स्टॉक हैं कमेंट में बता सकते हैं। टाटा केमिकल मेजर बेनिफिट वाला स्टॉक था, उसमें रैली भी हुई, दो तीन दिन में बीस परसेंट तक भाग गया। लेकिन अब Tata Group ने आरबीआई से डिस्कस किया है कि टाटा सन्स को एनबीएफसी अपर लेयर से हटा दे ताकि उन्हें IPO लाना ही ना पड़े। और फिर क्या था, Share गिरने शुरू हो गए। तो अब आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सबसे पहले टाटा सन्स अपना IPO क्यों नहीं लाना चाहता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, क्या IPO आएगा नहीं या कुछ डिले होकर आ सकता है। और तीसरा, जो बाकी Share हैं टाटा सन्स से रिलेटेड जिनमें रैली दिखी और अब उनमें गिरावट हो रही है, उनमें क्या करना चाहिए, करेक्ट है। तो इन सारी बातों को आज की वीडियो में कवर करेंगे, आपको सारे जवाब मिल जाएंगे और सारी परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन हिट कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो लास्ट वीक मुंबई की एक पीडब्ल्यूएम यानी private wealth management company Spark Capital ने टाटा सन्स के IPO का प्रोजेक्शन किया था, जिसकी टोटल वैल्यूएशन आठ लाख करोड़ लगाई गई थी, यानी IPO का साइज मोटा मोटा पचपन हजार करोड़ का दिया था। इसके बाद से न्यूज सर्कुलेट हुई कि भैया आने वाला है।
और जैसे ही Tata Group ने आरबीआई को अप्रोच किया कि एनबीएफसी अपर लेयर कैटेगरी से हटाया जाए, तो फिर मामला उलट गया और टाटा केमिकल एफएनओ बैन में आ गया, राइट। ये उनके एफएनओ सेगमेंट में ट्रेड नहीं हुआ। और अगर आज जिस दिन वीडियो मैं शूट कर रहा हूं तो उस दिन भी टाटा केमिकल एनएससी के बैन लिस्ट में ही है। हमारी टेक्निकल एनालिसिस की बुक अब हिंदी, इंग्लिश और मराठी तीनों में अवेलेबल है। साथ में मनी एंड यू जो आपको फाइनेंस की एजुकेशन देगी वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऑर्डर दीजिए। मनी एंड यू की बुक अपने बच्चों को भी पढ़ाइए। तो फटाफट समझ लेते हैं कि शुरुआत कहां से हुई थी। सितंबर 2022 में आरबीआई ने अपर लेयर एनबीएफसी की लिस्ट निकाली थी जिसमें टाटा सन्स का भी नाम था। But I will request please Tata Sons की वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। इस लिस्ट में कंपनी के नाम डालने के लिए आरबीआई के दो कैटेगरी पॉइंट होते हैं। कोई भी कंपनी अगर दो क्राइटेरिया पे सही होती है तो इस लिस्ट में नाम आ जाता है। क्राइटेरिया वन, कंपनी की टोटल एसेट वैल्यू 100 करोड़ की होनी चाहिए। और क्राइटेरिया नंबर टू, कंपनी के पास डेट होना चाहिए। और टाटा के पास दोनों ही है, जिसकी वजह से टाटा सन्स का नाम आया। यानी नाम आना कहीं से गलत नहीं है, इस बात को पहले दिमाग में बैठा लीजिएगा। अब इस लिस्ट में आने के बाद कंपनी को तीन साल के अंदर मार्केट में खुद को लिस्ट करना होता है और यही रीजन है कि वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी ने इनकी IPO वैल्यूएशन कर डाला। और जो टाटा सन्स चाहती है वो किसी को नहीं पता था। तो अब रीजन क्या है? तो सबसे बड़ा रीजन ये है, वो है मार्केट। अब आप कहेंगे मार्केट क्या है, हर आदमी IPO लाना चाहता है, ये क्यों नहीं ला रहा है, ये कहता है हमें हमारा IPO ही ना आए। देखिए, कोई भी कंपनी लिस्ट होती है ना तो उसको एक्सचेंज पर और सेबी के साथ, ठीक है, आरबीआई के रूल को भी स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ता है। ऐसे में टाटा सन्स जैसे ही कंपनी अगर लिस्ट हो जाएगी तो बाकी बिजनेस पर इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि लिस्टिंग के बाद कंपनी को सारी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। और सेबी के टर्म में इसको हम LODR बोलते हैं, listing obligation and disclosure requirement. और टाटा सन्स ऐसा कभी नहीं चाहेगी इससे इनके बिजनेस को इफेक्ट आए, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि हम आएंगे, सारी इंफॉर्मेशन बाहर लानी पड़ेगी, इससे मेरे बिजनेस पर इफेक्ट आएगा, भैया मैं IPO लाऊं ही ना। तो अब तक हमने बात की ओवरऑल क्या चल रहा है, टाटा सन्स क्यों नहीं लाना चाहता है, IPO आए या IPO में डिले कर रहा है। और यही वो रीजन है कि टाटा सन्स की बहुत सारी प्लानिंग मार्केट में आ ही नहीं पाती है, जिसको बोलते हैं सरप्राइज एलिमेंट। लिस्ट हो जाएगा तो मार्केट से सारा सरप्राइज एलिमेंट खत्म हो जाएगा। बिना लिस्ट किए बैकएंड से कुछ भी प्लान कर सकता है। And that's the big reason Tata is always leader. ये तो क्लियर हो गया। अब इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए? अब टाटा का आरबीआई के पास जाके भैया हटाने का तो पॉइंट क्लियर हो गया, लेकिन इसको श्योर नहीं कहा जा सकता है कि IPO नहीं आएगा, क्योंकि इसके पीछे का रीजन है, यानी खाली कह देने से, बोल देने से नहीं होता है। टाटा को IPO नहीं लाने हैं तो दो ऑप्शन है, वो अपने एसेट साइज को 100 करोड़ से कम करे, जो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि Tata multi million dollar company है और ये तो आप और हम सब जानते हैं। दूसरा, वो अपने डेट जो कि टाटा के पास 20,000 करोड़ का है उसको खत्म कर दे या किसी और सब्सिडी को दे दे। फिर टाटा के पास रास्ता क्या बचा?
तो टाटा के पास रास्ता है कि वो एक नई एंटिटी बनाए और अपना डेट पूरा ट्रांसफर कर दे कंपनी पे, जिसके लिए अगर आपको याद हो तो कुछ टाइम पहले टाटा केमिकल की भी न्यूज आई थी, बट वो न्यूज थी, ऑफिशियल नहीं था। तो ये डेट ट्रांसफर इस कंपनी में हो सकता है। अब इन्वेस्टर के लिए एक सिंपल सजेशन है कि जब तक कुछ ऑफिशियल ना आए पहले तो कुछ भी जल्दबाजी ना करें। टाटा क्या चाहती है वो क्लियर हो गया, किस तरीके से कर सकती है वो अब जब पता चलेगा तभी कुछ क्लियर होगा। बट आते हैं मुद्दे पर, उन चार Share पर। देखिए टाटा केमिकल की फंडामेंटल एनालिसिस मैंने उस वीडियो में कर दी थी जिसमें मैं बता दिया था सोडा ऐश का प्राइस इंटरनेशनल मार्केट में गिरता जा रहा है, कंपनी का ओपीएम लगातार गिरता जा रहा है, यानी फंडामेंटल बेसिस पर परफॉर्मेंस जो नियर टर्म का है वो टाटा केमिकल का अच्छा नहीं है। जो उसमें रैली का रीजन बना है वो टाटा सन्स था, जो मैंने उस वीडियो में आप लोगों को बताने की कोशिश की थी। लेकिन जो बाकी अदर Share हैं वो काफी अच्छे हैं, काफी पावरफुल हैं, काफी फंडामेंटल हैं। यानी ये जो गिरावट हो रही है Tata Group के Share में इस न्यूज के बाद, वो आपके लिए एक बेहतर मौका हो सकता है। तो पेनिक मत लीजिए, न्यूज बेस्ड रैली हुई थी, न्यूज खत्म हो जाने पे वो गिर जाएगी, वैल्यू एडजस्ट हो जाएंगे, यानी न्यूज से जो ऊपर गया वापस नीचे आ गया, फिर वापस से जो रियल फंडामेंटल हैं, जो अच्छे हैं, उस फंडामेंटल पर वो वर्क करना शुरू कर देगा। तो यहां पर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मूवमेंट आपने देखी जो जनरली दिखती नहीं है, कभी ऐसी बड़ी न्यूज पर आ जाती है। तो यानी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, नॉर्मल गुड फंडामेंटल के बेस पर आप उसमें गेम प्ले कर सकते हैं। और फिलहाल अब Tata Group क्या करेगा, किस तरीके से करेगा खुद को बचाने के लिए, उसका जो अपडेट आएगा वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तब तक बस फॉलो करते रहिए, प्यार देते रहिए, मोहब्बत देते रहिए।